मायावती अखिलेश यादव मिलके योगी को हरा पाएंगे जब भी नहीं होगा मामला नहीं है वो दो साथ आगे भी कुछ नहीं कर पाएंगे उसका बादे तो वैज़े तो कोई उन्हों ना भी पूरे नहीं किया अखिलेश और मायावती अब एक साथ आ गए है ऐसे में उत्तर परदेश के मुसलमान उनके साथ आने पर क्या सोचते हैं क्या वाकि ये दोनों योगी को यूपी में मात दे पाएंगे आईए जानते हों इसे ऐको क्या लगता है क्या मोदी का दर है ये कीुच्छ नि कर पाएंगे वह दोनों साथ मिलकर भी कुछ नी कर पाएंगे और या एड़य दंपे साथ नहलु डेगा बी उत्तर पर देश की बात की जाये तो अभी एक साल लोने वाला है सरकार को आपको क्या लगता है योगी जी कैसा काम कर रहे हैं आप क्या कहेंगे वादे तो वैसे तो कोई उन्हों नहीं पूरे नहीं है बताओ कौन सा वादा पूरा करा वाते तो बहुत सारे करें वे उन्हों लेकि जो लगातार जो कानून वेस्ता थी वो बिगर बिगड़ी हुई थी उसको अब सुधार दिया उत्तर परतेश में थोड़ा सुधार है जिस तरह कि बजमाशों को पकड़ रहे हैं कि इन कांटर क करें दो लोग चाहते हैं लाग यह अपना जो मामला चला अब आगे आला जानता है किस तरह मामला बने यह राज नहीं ती है इसका तो पल-पल बदलता रहता है दस मिनट पांच मिनट में बदल जाता है अभी तो जीता है कैसे कह सकते हैं जब तक कि अभी कोई सामने ना है कोई मामला ना सामना Lynies comment का मामला है जास मेरें तो अभी कुछ कहानी चाहिता, नशुल्त में lläस्जार किस तरह की हैं किए कैसे मिज़ाद है- दॉनigkeit किरुछ लिए यह दूब पांचिस, इस आपकी क्या राय कि क्या राएं अभी तो ये मामला है राजे सभा के सीट के लिए है अब चुनाओ किस रुख बैठता है वो तो राजनितिक पंडेती बता सकते है अब ही तो खामोश ही है ये तो राजे सभा के सीट का मामला है बस और कुश ही है यो फूल पूर और गोरखपूर में जो चुनाओ है दोनों मिल गए है मतलब यह है कि अर्जो मुलाहिम सिंग्स साथ आ जाएं तो योगी को हरा सकते हैं इस खबर में फिलाल इतना ही लेकिन आपको एक खबर अच्छी लगी तो इस खबर को लाइक कीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए अभी क्लिक कीजिए चैनल के लोगों पे और सब्सक्राइब कीजिए हेडवाइन्स इंडिया